दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनावों को लेकर गुजरात चर्चा में है। चुनाव आयोग ने नौ दिसंबर तथा चौदह दिसंबर को दो चरणों में गुजरात विधानसभा चुनाव कराए जाने का कार्यक्रम जारी किया है। हिमाचल प्रदेश के साथ ही अठारह दिसंबर को गुजरात चुनाव के नतीजे आएंगे। गुजरात भारत का वह हिस्सा है जिसका जिक्र इतिहास की किताबों में हड़प्पा संस्कृति पढ़ते समय लोथल और धोलावीरा नाम के नगरों से होता है। गुजरात वह राज्य है जो सिद्धराज जयसिंह तथा कुमारपाल जैसे सोलंकी राजाओं के राज्य के लिए जाना जाता है। गुजरात वह राज्य है जो सोमनाथ मंदिर के लिए जाना जाता है। वह सोमनाथ मंदिर जो सत्रह बार विदेशी आक्रांताओं द्वारा तहस नहस किए जाने के बाद भी पूरी भव्यता के साथ स्थापित है। गुजरात जाना जाता है भारत मां के ऐसे आंचल के रूप में जिसने उन महान सपूतों को पाला है जिनकी ऊर्जा और संवेदना ने भारत को अंग्रेजों के चंगुल से छुड़ाने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। वह माटी जिसने महात्मा गांधी, दादा भाई नौरोजी तथा पटेल को जन्मा है। बॉम्बे प्रांत से अलग होकर उन्नीस सौ साठ में गुजरात का गठन भारतीय संघ के एक स्वतंत्र राज्य के रूप में हुआ। राजनीतिक इतिहास की बात करें तो उन्नीस सौ साठ से उन्नीस सौ पचानवे के बीच सत्तर और नब्बे के दशक की कुछ एक घटनाओं के इतर कोई भी पार्टी कांग्रेस की लोकप्रियता को चुनौती नहीं दे सकी, परंतु नब्बे के दशक में हिंदुत्व की राजनीति को लेकर जब राष्ट्रीय पटल पर भारतीय जनता पार्टी का उदय हुआ तो गुजरात भी इससे अछूता नहीं रहा। उन्नीस सौ पचानवे में जब गुजरात में विधानसभा चुनाव हुए तो भारतीय जनता पार्टी ने एक सौ बयासी में से एक सौ इक्कीस सीटें जीतकर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। तब से आज तक गुजरात की जनता ने भाजपा का साथ नहीं छोड़ा। पार्टी के शीर्ष नेतृत्व में कई बार बड़े बदलाव हुए, पर भाजपा ने गुजरात की जनता पर अपनी मजबूत पकड़ कमजोर नहीं पड़ने दी। मौजूदा समय में एक सौ ग्यारह विधायकों के साथ मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल गुजरात सरकार चला रहे हैं। दो हज़ार बाईस के गुजरात विधानसभा चुनाव में बेरोजगारी, महंगाई, भर्ती परीक्षाओं में देरी, महिला सुरक्षा जैसे मुद्दे हावी रहेंगे। ऐसी स्थिति में जनता को लुभाने के लिए तमाम राजनीतिक पार्टियां चुनावी समर में कूद पड़ी हैं। जहां परंपरागत रूप से भाजपा और कांग्रेस एक दूसरे की प्रतिद्वंदी पार्टियां रही हैं, इस बार अरविंद kejriwal की आम आदमी पार्टी और असदुद्दीन ओवैसी की ए I am I am ने भी चुनावी बिगुल फूंक दिया है। बीजेपी के शीर्ष नेता जहां अपने बीते कार्यकाल की उपलब्धियां गिना रहे हैं, वहीं कांग्रेस ने दो हज़ार बाईस के चुनाव प्रचार के लिए अभी तक किसी बड़े नेता को गुजरात में नहीं उतारा है। ओवैसी की A I M I M Muslim voters को रिझाने में प्रयासरत है, वहीं आम आदमी पार्टी ने गुजरात की जनता पर सुनहरे सपनों की बौछार कर दी है। ऐसे में गुजरात की जनता इस बार राज्य की बागडोर किसके हाथ में सौंपती है, यह तो अठारह दिसंबर के चुनाव नतीजों के साथ ही सामने आएगा। धन्यवाद।